नमस्कार किसान भाइयों, आज आपकी एक सबसे बड़ी समस्या जिन किसान मित्रों को चूने के बारे में जानना है, आज हम आपको दिखा रहे हैं कि बूझा हुआ चूना कैसा होता है, ताज़ा चूना कैसा होता है और मरा हुआ चूना कैसा होता है। आज हम आपको दिखा रहे हैं ताज़ा चूना। हम ले आए हैं ईट भट्टे से, यानी जहाँ चूना बनता है पत्थर को गर्म करके। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि चूने की खासियत क्या होती है। जो ताज़ा चूना होता है, फूसाराम जी से निवेदन है कि दो टुकड़ों को आप आपस में बजा के देखें, इसकी आवाज़ इस तरह। ये ताज़ा चूना है, अभी इसको पानी में गर्म नहीं किया है। अब हम आपको दिखाएंगे कि इसको बुझाना कैसे है। बहुत किसानों का संशय रहता है कि ताज़ा चूना कैसा होता है, बुझा हुआ क्या होता है और मरा हुआ चूना क्या होता है। किसान भाइयों, हम आपको बता रहे हम आपको बता रहे हैं कि ताज़ा चूना, ये आप जो देख रहे हैं दो डेली, ये अभी ताज़ा चूना है। अब इसको ठंडा कैसे करना है, ऐसे ही रहने दें, ऐसे ही रहने दें, तोड़े नहीं। अब इसके अंदर हम इसको ठंडा करेंगे। ठंडा करने का यानी कि ये जब भट्टे से जब बाहर आया, ये ताज़ा है। अब इसको ठंडा करने के लिए इसके अंदर हम थोड़ा पानी डालेंगे। फूसाराम जी पानी डाल रहे हैं, देखते हैं कैसे ये कैसे फूलता है और कैसे ये ठंडा होता है। देख रहे हैं आप चूना, आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, चूने की क्या क्रिया होती है और कैसे ये ठंडा होता है। आप देख पा रहे हैं जैसे जैसे फूसाराम जी पानी की बूंद इसके ऊपर गिरा रहे हैं, अंदर से वाष्प बाहर आ रही है, स्टीम बाहर आ रही है। आप इसको देखिए, तुरंत प्रभाव, ये चूना फूलने जा रहा है। मैं आपको क्लोजअप करूंगा ताकि आपको जानने में दिक्कत ना हो। देखिए किस तरह ये चूना फूल रहा है और इसके अंदर से वाष्प यानी कि स्टीम आ रही है। ये आप किसी भी पात्र में जब लेते हैं तो चूने को थोड़ा थोड़ा डालें, जैसे कि दो ढेले फूसाराम जी ने अंदर डालकर इसको ठंडा करने की विधि कर रहे हैं। आप इसकी सनसनाहट सुने। बस पानी छोड़ दीजिए फूसाराम जी, इतना ही बस पानी काफ़ी है। यह है ताजे चूने को ठंडा करने की विधि। अब यह 12 घंटे के बाद पूरा पानी में भीग के जो पानी है इसके अंदर पूरा ऑब्जर्व हो जाएगा और ये एकदम पूरा फूल के पाउडर पाउडर जैसा हो जाएगा। 12 घंटे के बाद चौदह घंटे के बाद ये एकदम ठंडा हो जाता है, यानी कि अब जो इसके अंदर आग थी, पानी डाल दिया तो ये बुझ गया, तो अब ये हो गया बुझा हुआ चूना। अगर आपको माहू, मोला, चेपा, तेलिया, जो भी अलग अलग क्षेत्रीय नामों से जो रस चूसक कीट का नाम है, उसको रोकने के लिए आज हम ताजे चूने को ठंडा करके बता रहे हैं। अगला उत्पाद हमने जो तैयार करके रखा है वो भी दिखाएँगे, जो पुसाराम जी ने बाल्टी के अंदर तैयार करा है। पुसाराम जी दिखाएँ। वाह, एकदम गोल्डन कलर, एकदम क्रीम कलर, क्या मस्त कलर बना है इसका। इसके अंदर एक किलो चूना पुसाराम जी ने पहले ही डाल रखा है और थोड़ा पानी डाला है। मैं निवेदन करना चाहूंगा पुसाराम जी से कि अगली बार इसको ठंडा करके छाछ मिलाएं। आप सभी किसान साथियों से ये भी निवेदन, आप इस चूने और छाछ को जब बनाते हैं तो ये ताज़ा चूना जैसे हमने इसको ठंडा किया, आप इसको डायरेक्ट छाछ में न डालें, ये आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। केवल आपको पहले ठंडा करना है। अब जैसे ये पूरा फूल गया है, अब और थोड़ा अगर इसमें पानी डाल दें तो ये पूरा पानी इसके अंदर समाहित हो जाएगा। थोड़ा फुसाराम जी पानी डालें। बस हो गया। तो किसान भाइयों, आज आपकी एक सबसे बड़ी समस्या कि बुझा चूना क्या होता है, ये हमने बुझा के आपको दिखा दिया। अगर आपको ताज़ा चूना कहीं मिल जाता है, चूना कोई ज़्यादा ऐसी कोई बात नहीं है कि कहाँ से लाएं, आपके पास नज़दीक में कहीं पे भी ये मिल जाता है, वहाँ से जब आप लें तो इसको जांचे परखें कि ये जो पहले पुसाराम जी ने इसको भिगोने से पहले जो आपको आवाज़ दिखाई थी वैसी आवाज़ आए, क्योंकि इसके जैसा भी एक पाउडर होता है जो पानी में घुलता नहीं है और उसका केवल सफ़ेद रंग होता है, उसमें कैल्शियम की मात्रा कम होती है, लेकिन इस चूने में कैल्शियम की मात्रा है। इस चूने का प्रयोग माहू, रस चूसक कीटों को, इल्ली तक के कीट जो भयंकर लग जाते हैं फसल में, उसको भी रोकने में ये काफ़ी सक्षम है। चूना को ठंडा करने की विधि हमने आपको बता दी। अब इसी के साथ बताएंगे कि मरा हुआ चूना क्या होता है। अगर यह चूना ऐसी जगह पड़ा है, इसको उपयोग में न लें, पाँच महीने के बाद, छः महीने के बाद ये चूना पड़ा पड़ा अपने आप खराब हो जाता है। इसके अंदर जो तत्व होते हैं वो अपने आप में बिखर जाते हैं और उसको जब उपयोग करते हैं उसका परिणाम नहीं आता है, तो वो होता है मरा हुआ चूना, यानी कि डेड लाइम। आज आपने चूने को ठंडे करने की विधि देखी। अब इसको हम आगे बताएंगे अगले वीडियो में कि इसको माहू नियंत्रण के लिए कितनी मात्रा कौन सी फसल के लिए लेनी है, उसकी जानकारी देंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए एक एक वीडियो को, ताकि आपको रोग मुक्त होने में, रसायन मुक्त होने में मदद मिलती रहे। धन्यवाद।